assalamu alaikum everyone i hope you're reading well sir today we're going to make pen will sandwich recipe ramadan special this is very easy and very delicious so let's begin with the video लेकिनों से पहले आप सर में चान को subscribe करते हैं इसके बाद video start करते हैं हम लोग यहां पर सबसे पहले उसकी white sauce बना देंगे उसके लिए हमने यहां पर सबसे पहले ली है cream 4-5 tablespoon धन्यार पुदीना की चट्नी 1 tablespoon इसको अच्छी तरह से mix कर देंगे उसके बाद हमने इसके अंदर आड़ कर दी है इसके अंदर आड़ कर दिया है milk 2 tablespoon इसको भी अच्छी तरह से mix कर लेंगे इसको अच्छी तरह से mix कर लिया और यहां पर आप देख सेकते हैं कि हमारी white sauce बिल्कुल तियार है अब हम लोग इसकी chili sauce तियार कर लेंगे उसके लिए हमने यहां पर सबसे पहले ली है garlic sauce उसके अ हमने आड़ कर दी है mayonnaise two tablespoon salt half teaspoon oregano half teaspoon and then we add red chili flakes in it one tablespoon now mix it well यह देखें जी हमने इसको अच्छी तरह से mix कर लिया है और हमारी red chili sauce बिल्कुल त्यार है उसके बाद हमने यहां पर ली है three bread slices अब हम लोग इसके borders को अच्छी तरह से cut कर लेंगे चारो तरफ से इनके borders को च्छी तरह से cut करने के बाद हमने इनको बेल लिया है आप यहां स्क्रीन पर देख सकते हैं कि हम इसको किस तरह से बेल रहे हैं इसके बाद हमने यहां पर जो white sauce बनाई थी उसको इसके borders पर लगा देंगे अच्छी तरह से यहां पर आप देख सकते हैं कि हम इसको किस तरह से लगा रहे हैं इसकी तरह से लगाने के बाद अब दूसरी bread को जिसको हमने बेल की रखा था उसको इसके downward लगाएंगे अपव की तरह से प्रेस हो चुकी है उसके बाद हमने इसके दूसरे साइट पर भी इसी तरह से उसको borders पर लगा लेना है white sauce को और जो तीसरी bread को हमने बेल के रखा था उसको भी इसके साथ इसी तरह से same process करेंगे बेलने के साथ आप इसको बेल लेंगे यह देखें जी हमने बिल्कुल एक straight से bread को बना लिया है तीनों को जोड़कर अब हमने जो white sauce बनाई थी उसको अच्छी तरह से इन तीनों पर लगा देंगे आपने इसके end पर नहीं लगानी अब बिल्कुल center center में लगाएंगे end पर नहीं लगाएंगे यह देखें जी इन तीनों प्रेड की slices पर हमने अच्छी तरह से यह white sauce लगा ली है उसके बाद हमने यहां पर थोड़े से vegetables ली हैं जिसमें हमने यहां पर सबसे पहले ली है capsicum carrots और बन को भी इनको हमने अच्छी तरह से cut करके रख लिया है यहां पर आप चाहरें तो अपनी कोई और फिवरेट वेजिटेबल पीस में आड़ कर सकते हैं उसके बाद हमने यहां पर सबसे पहले इसकी उपर capsicum को आड़ कर दिया है और उसके बाद हमने यहां पर जो chili sauce बनाई थी उसको इस पर आड़ कर देंगे यहां पर आप देख सकते हैं हैं बिल्कुल इसी तरह से आपने इस पर chili sauce आड़ कर लेनी है यह देखें जी chili sauce हमने इस पर अच्छी तरह से आड़ कर दी है उसके बाद आप हम लोग इस पर carrots को आड़ कर देंगे यहां पर आप देख सकते हैं कि हमने इसको भी अच्छी तरह से आड़ कर दिया है then carrots को बाइड करने के बाद अब हम लोग इस पर is infections को बनको भी यहां पर आप देख सकते हैं कि हमने इस पर कीस तरह से इसको एड किया है इन सारे मेजी टी तार शीजैझ करने थी हमने वो भी इस पर एड़ कर दी है थोड़े से मायोनीज और यह देखें जी यहां पर आप देख सकते हैं कि हमने इन सब चीजों को अच्छी तरह से इस पर सट कर लिया है उसके बाद आप हम लोग इसको रॉल करेंगे बिल्कुल सॉफ्ट हैंड से इसको रॉल करेंगे ताइड सा एक रॉल्ड बनाना ज़ा हमने याँ पर आप देख सकते हैं कि हम लोंक इसको किस तरह से रॉल कर रहे हैं है Mü किया पर आप देख सकते हैं कि हम लोगं इसको अच्छी तरह से रॉलّ करते हुए एंड तक ले आए हैं अब मैस commissioner abges becoming the आझ तोड़ाही तो यहां पर उसके बाद हमने यहां पर एक शीट ही है इसको हमने अच्छी तरह से इसको रॉल करते हुए नीचे लाएंगे यहां पर आप देख सकते हैं कि हम इसको किस तरह से रॉल कर रहे हैं इसी तरह से इसको पर अच्छी तरह से राप कर लिए इसको और यह देखें जी यहां पर है हमने इसको फिरेजर से निकाल लिया है और उसके बाद हमने इसको पीसिस में कट कर लेना है हमने यहां पर वन वन इंच की डिस्टंस पर रखके इसको कट कर लिया है जी तरह से यह देखें जी हमने इसके सारे पीसे कट कर लिये हैं उसके बाद आप हम लोगी इसको प्लेट में ट्रांसफर कर लेंगे और ये देखें जी हमने इनको प्लेट में ट्रांसफर कर लिया है और ये कितने अच्छे लग जितनें एक distant लग रहा हैं उसे कई ढूना जादे ही खाने में जाइदार है और इतने ही healthy अप इस मसअदार सी रेसिपी को इस तार में भी ट्राय कर सकते हैं क्योंकि यह बहुत ही जल्दी और बहुत ही मज़ेदार बनती है so guys I hope you like the video if you like the video please do like, share, comment and subscribe to my channel and don't forget to press the bell like and do shit with your friends and family thanks for watching